हेलो एवरीवन, आप सब अच्छे से होंगे। आज matar k kofte बनाते हैं। तो अभी Winter का सीज़न चल रहा है तो ताज़ी मटर बहुत अच्छी आ रही है, तो हम उसकी एक recipe बना रहे हैं। बहुत ही इजी और आसानी से और बहुत जल्दी बन जाने वाली recipe है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। आइए देखते हैं इसको हम कैसे बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने हाफ़ के जी मटर उबाल ली है, ये गल गई है और इसमें हमने तीन उबले आलू और दो चम्मच बेसन ऐड कर दिया है। इसके बाद इसमें हम कुछ मसाले डाल रहे हैं। इसमें हम हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और हाफ़ टी स्पून इसमें हमने नमक डाला है और हाफ़ टी स्पून ही इसमें हम ज़ीरा पाउडर डाल देंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हम इसको हाथों से मिक्स करेंगे और मटर का पेस्ट नहीं बनना चाहिए, आधी आधी मटर दिखती रहे तो ठीक अच्छी लगती है, वो कोफ्ते में उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। देखिए ये अब अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसका हम Kofta बना रहे हैं। हाथों पे लेके बहुत आसानी से बन जाता है इसका Kofta, बाइंड हो जाएगा। ये कोफ्ते नहीं बन रहे हैं और टूट रहे हैं तो आप ब्रेड क्रम्स मिला लीजिए एक से दो चम्मच। तो हमने इसी तरह से सारे कोफ्ते बना लिए हैं। अब हम फ्राई करने की तरफ जा रहे हैं, तो इनको शैलो फ्राई करेंगे। तो चलिए अब कोफ्ते फ्राई कर लेते हैं और इनको हम मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। और हमने डालने के बाद पलटना भी नहीं है, कम से कम दो से तीन मिनट तक एक तरफ हो जाएंगे, उसके बाद ही हम इसको टर्न करेंगे। तो देखिए इनके ऊपर अच्छा सा कलर आ गया है और ये बिल्कुल टूट भी नहीं रहे हैं। तो इसी तरह से आप इसको बनाइएगा और टर्न नहीं करना है बार बार। और जब अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए, बल्कि डार्क ब्राउन हो जाएंगे, उसके बाद ही आप इनको बाहर निकालिएगा। स्लो फ्लेम नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पे इसको करेंगे तो सबसे अच्छी तरह से फ्राई होते हैं। अब इसकी gravy के लिए हम मसाला पीस लेते हैं। तो हमने यहाँ पे दो टमाटर, दो मिर्च और थोड़ी सी अदरक पीस ली है। और उसके बाद हमने दो प्याज मीडियम साइज़ की अच्छे से ब्राउन कर ली हैं। ब्राउन करके इनको भी हम पीसेंगे, तो इनको निकाल लेते हैं। gravy का मसाला बना लेते हैं। तो जिसमें हमने प्याज फ्राई की है उसी तेल में हम ज़ीरा डाल देते हैं हाफ टी स्पून और एक छोटी इलायची, काली मिर्च और थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। इसके बाद इसमें हम वो जो हमने ग्राइंड किया था मसाला वो डाल देते हैं और इसको भून लेते हैं मीडियम फ्लेम पे। इसके बाद इसमें हम सूखे मसाले डालेंगे। तो इसमें हमने थोड़ी सी हल्दी डाली है, one four teaspoon, half teaspoon इसमें कश्मीरी मिर्च डाल दी है और नमक डाला है, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। एक टेबल स्पून धनिया ऐड किया है और इसको हम मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। मसाले को कवर करके अच्छी तरह से भूनेंगे। तो यहाँ पे हमने दस से बारह मिनट तक इस मसाले को भूना है। हमने इसके मसाले में लहसुन नहीं यूज़ किया है और आप चाहें तो डाल सकते हैं। तो देखिए ये मसाला अच्छी तरह से भुन रहा है। इसी तरह से इसको भून लेंगे।
तो देखिए अभी अच्छी तरह से भुन गया है और इसमें अब हम वो फ्राई की हुई प्याज, उसको हमने ग्राइंड कर लिया था, वो ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट पकाने के बाद इसमें हम कोफ्ते डाल देंगे और कोफ्तों पे अच्छे से मसाला कोट कर देंगे। कोफ्तों पे मसाला हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, वरना कोफ्ते टूट सकते हैं। तो आप इसको हल्के हल्के सारे कोफ्तों पे मसाले को लगा दीजिए और उसके बाद इसमें हम पानी डाल रहे हैं। तो हमने पानी यहाँ पे एक से डेढ़ कप डाला है और आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं। अगर आपको थिक gravy चाहिए अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। दो तीन हरी मिर्च डाल दिए हैं जिनका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है बाद में। पानी ऐड करने के बाद इसको हमें दो तीन मिनट और पकाना है, तो हम कवर करके पकाएंगे इसको। थोड़ी सी हरा धनिया डाल देंगे और बाद में हम इस पर गरम मसाला डालेंगे। तो बहुत ही आसानी से और बहुत जल्दी बनने वाली डिश है ये। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करिए और अगर मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो आप ज़रूर कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करिए और Like करिए। तो ये matar k kofte बन के तैयार हो गए हैं, अब खाने के लिए रेडी हैं। इसमें हमने गरम मसाला भी डाल दिया है थोड़ा सा ऊपर से और अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो आप इसको अच्छे से सर्व कर लीजिए। तो नान से, पराठे से और चपाती सबसे ही खा सकते हैं। तो इसको हमने प्लेट आउट कर लिया है और अब गार्निश कर देते हैं थोड़े से हरा धनिया से। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए।